तो अपने दोनों हाथों को हमलावर के हाथों के बीच से जोड़िये फिर जुड़े हुए हाथों को पूरी तेजी से दोनों तरफ खोलिये इसके हमलावर की पकड तुरंट छुट जाई इसके बाद दोनों हाथों की हठेली से उसके कानों पर पूरी ताकत के साथ प्रहार गए इससे हमलावर का सिर्ध जना जाएगा फिर उसकी आखों में उंगलियों को गाड दे और उसका संतुलन बिगड़ते ही अपने दोनों हाथों से उसके चेहरे पर पकड बना कर फिर फूर्टी से उठे और हमलावर की करदल पर जटका दे जटके का दड़ उसे उठने रही देगा किद्नापिंग यानि अपरण की स्किती में किसी को भी एक से ज़ादा व्यक्तियों का सामना करना पर सकता है पर सेल्फ प्रिटेंज की टेखनीक के ज़रिये हम अपना बचाप कर सकते हैं अगर कभी आप अभरण का शिकार हो जाएं तो सबसे पहले अपने बचाप के अभरण करताओं पर हमला करें अमोमन वो एक से ज़ादा ही होंगे ऐसी में किसी एक के चेहनी या ठोड़ी पर अपने सिर से बार करें फिर हाथ आई किसी भी चीज़ को हथियार बना कर दूसरे की आँख पर वार करें अपने बचाप के लिए आप अपनी कुमनी का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसके बाद तुरुत अपनी कोहनी और कलाई के बीच के भाग से ड्राइवर की गरदन पर पूरी ताकत से जोर डालें ताकि उसका सिर स्टेरिंग या हॉर्ण पर लग कर आहत हो जाएं इस मौके का फायदा उठाएं और जल्दी ही गाड़ी का दर्वाजा खोल कर वहां से भाग जाएं सेल्फ डिफेंस में हमारे हाथ हमारा सबसे बड़ा हथियार है लेकिन अगर हमारे हाथ जकड भी लिए जाएं तो भी हम अपना बचाप कर सकते हैं अगर कोई अचानक आप पर हमला करें और जबर्दस्ती आपके उपर आकर आपके दोनों हाथों को जकड ले तो तुरंट अपने हाथों को बहाचियों थीचे ताकि बदमाश का चहरा नीचे आपके सिर के पास आ जाए फिर अपने सिर से उसके चहरे या ठोड़ी पर प्रहार करें इससे आपके हाथों पर उसकी पकड कमजोर पढ़ जाएगी फिर अपने हाथ छुडा कर उसकी गर्दन मोड दे और जैसे ही बदमाश अपना संतुलन खो दे तो उसका वजन खुद पर से हटाते हुए उसे दूसरी ओर धटे ले और साथ ही उसके दोनों पैरों के बीच में जगा बना कर उसके पेट और जान के दीच के भाग यानि नाजुक अंग पर प्रहार करें हम लड़कियां जोती का वो स्वरूप है जो पूरी दुनिया को रोशन कर सकती है और जरूरत पढ़ने पर वो जोती आत्मरक्षा के लिए ज्वाला भी बन सकती है दिल्ली पुलिस की स्पुवाग टीम तमाम लड़कियों से बस इतना ही कहती है बी अलर्ट, बी प्रिपार्ट अंड बी कॉन्फिदेंट किरे च के लिए है आएर आहर है आएरे दोन्त आएरे हुआ है आएरे है आएरे आता है I am born To win